क्या आपको ये laptop लेने का प्लान कर रहे हैं और आपको बजट है 30,000 रुपीज यानि की 30,000 रुपे तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक दिख्या है क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ वो top 5 laptop जो आप 30,000 रुपीज के बजट मिले सकते हैं and believe me दोस्तों अगर आपको बजट 30,000 रुपे का है तो market के अंदर आपको इससे best laptop 2018 के अंदर अभी इस वीडियो के बनने तक नहीं मिलने वाले हैं क्योंकि काफ़ी research करने के बाद मैं ये आपको वीडियो अभी दे रहा हूँ वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको दो या तीन बाते जरूर शेयर करना चाहूँगा पहली सबसे important बात अगर आप एक gaming laptop देख रहे हैं 30,000 के budget के अंदर तो please मेरा आप से एक advice है कि 30,000 के budget में आप ना जाए उससे आप ऊपर चले जाएगी काफ़ी research करने के बाद भी मेरे को मालूम पढ़ा है कि जो आपको कुछ ऐसे brands के laptop जो कि इतने ही अच्छे उनकी service नहीं है ब्रांड इतने अच्छे नहीं है वो हो सकता है आपको एक graphic card वाला laptop आपको इस range में दे दे लेकिन बाद में मिलने वाली after sales service या उसकी quality में मैं आपको कोई guarantee नहीं दे सकता हूँ जो मैं आपको laptop बता रहा हूँ वो laptop मैंने पूरी अच्छे तरीके से research करने के बाद ही मैं आपको share कर रहा हूँ दूसरी चीज़ यह है कि जब भी आप laptop लेने के लिए जाएं तो company को ज़रूर prefer करेजेगा क्योंकि after sales service आपको ultimately वो company देने वाली है इसलिए मैं जो आपको top 5 laptop बता रहा हूँ उसके अंदर मैंने Dell, HP और Lenovo ये तीन brand ही रखे हैं इसके अलावा मैंने brand नहीं रखे हैं क्योंकि after sales service जब मैंने research किया है तो उनकी इतनी अच्छी मुझे नहीं मिली अगर उनकी after sales service आने वाला टाइम मैं अच्छी हो कि definitely मैं अगले आने वाले वीडियो के अंदर उनको ज़रूर शामिल करूँगा तो बिना वक्त गवाए मैं इस वीडियो को start करता हूँ दोस्तों हमारा पहला laptop जो होने वाला है वो है HP का 15Q model का number है जो है BU006TU ये laptop आपको 30,000 की range के अंदर मिल जाएगा इसके अंदर आपको Intel का Core i3 6 generation का processor मिलने वाला है 8GB की इसके अंदर आपको DDR4 की RAM मिलेगी जिसको आप 16GB तक बढ़वा सकते हैं 1TB की इसके अंदर आपको hard drive मिलेगी 1TB की hard drive और वो भी 500 RPM के अंदर 15.6 इंचिस की आपको इसके अंदर full HD की screen मिलने वाली है इसाथ में Intel का 520 का integrated graphics मिलने वाला है तो normal की आप इस game इसके अंदर आप खेल पाएंगे Daily use के लिए laptop काफी अच्छा है अगर आप एक normal user है जिसके अंदर आप Word, Excel, PowerPoint जैस software यूज करते हैं इंटरनेट का surfing करते हैं डेफिनिटली ये laptop आपके लिए काफी अच्छा होने वाला है इवन अगर आप multitasking भी करते हैं तो laptop आपके काफी काम आ सकता है तो you can go for this HP एक अच्छा brand है जिस पर आप भरोसा कर सकते हैं दूसरे laptop के अगर बात करूँ तो दूसरा laptop जो है वो Lenovo 15 है model का number है V1080TL016LiH दोस्तो models के नाम काफी लंबे हैं हो सकता है आपको इस तरह के से ढोड़ने में थोड़ी दिक्कत आए तो मैं नीचे description में इनके बारे में detail आपको जरूर दूँगा आप उस पर click करके directly आप उस website पर जा सकते हैं और अपने चाहे तो laptop को purchase भी कर सकते हैं इसके अलावा मैं आपको दूसरा एक बात जो कहना चाहता हूँ वो यह है कि अगर हो सकते तो यह laptop अगर आपके nearby outlet में अगर available है तो वहाँ पर जाके आप ज़रूर इसको देख सकते हैं और physically भी देख सकते हैं क्योंकि कई बारी क्या होता है कि online जो shopping होती है उसमें जो delivery होती है वो काफी बढ़ खाबड हो सकते तो parts में नुकसान ना पहुचे कई बार ऐसा होता है कि अंदर ये अंदर body के अंदर नुकसान हो जाता है और हमको पता भी नहीं चलता है तब तक हमारे replacement के time चला जा चुका होता है तो ऐसे में मेरा suggestion है जब भी आप laptop buy करें तो एक बार nearby अपने market में जरूर जाएगा और वहाँ पर जाके ही इसको purchase किजेगा ताकि जो इस तरीके की delegate parts होते हैं या फिर जिसे camera की बात करूं या laptop की बात करूं तो अच्छा रहता है कि उसको एक showroom में जाके ही और authorized showroom में जाके ही उसको purchase किया जाए तो इसी बात मैं इसी चीज में आगे बढ़ता हूँ क्योंकि मैंने configuration इसकी बतानी है model number मैंने बता दिया description मैं आपको नीचे दे रहा हूँ तो configuration इसकी है Intel i3 processor इसके अंदर आपको मिलेगा 6 generation का 4 GB की इसके अंदर आपको RAM मिलेगी इसका आप 16 GB तक बढ़ा सकते हैं 1 TB की इसके अंदर आपको hard drive मिलने वाली है Full HD की इसके अंदर आपको screen मिलेगी 15.6 inches की 1.93 kg का इसका weight है इसका एक cone है इसके अंदर आपको DOS जो है वो मिलने वाला है यानि कि Windows इसके अंदर आपको नहीं मिलेगी वो आपको अपने आप से डालनी पड़ेगी या फिर आपको एक purchase करके किस से डलवानी पड़ेगी 4 sales की इसके अंदर आपको lithium बैटरी मिलेगी तो दो साल की आपको extra warranty मिलेगी तो इसके साथ एक बहुत अच्छा pro यह है अगर आप बहुत long term के लिए बहुत safe रहना चाहते है और एक ऐसा laptop लेना चाहते है जो college आप start करो तो end तक आपके काम आए तो definitely आप इस laptop के लिए जा सकते हैं अब बार ही आती है नमबर 3 नमबर 3 पे है डेल डेल का वोस्त्रो 3468 मॉडल है और इसके अंदर आपको मिलेगा Core i3 7th generation का प्रोसेसर जी हां 7th generation का प्रोसेसर इसके अंदर आपको मिलता है 2.4 GHz की clock speed के साथ 4GB की इसके अंदर आपको RAM मिलेगी जो इस model के अंदर आपको मिलेगी वो है fingerprint scanner तो आप थोड़ा सा अगर privacy का ध्यान रखते है safety and security आपके लिए अच्छा एक बड़ा concern है तो definitely आप इस model के लिए जा सकते है fingerprint security इसके अंदर मिलेगी इसके अलावा इस series के अंदर ये अकेला laptop है मतले इस range के अंदर ये अकेला laptop है जिसके अंदर आपको VGA plus HDMI port दोनों मिलने वाले हैं तो अगर आप एक business man है और एक sales में है जिसके अब regular आपको presentation देनी पड़ती है तो definitely आप इस laptop के लिए जाएगा तो काफी सारे आपके जो passwords वगरा होते है तो safety के इसाब से अगर मैं कहूँगा तो ये laptop काफी अच्छा है fingerprint की अगर बात करूँ TPM की बात करूँ या फिर इसके अलावा VGA और HDMI port दोनों होने की बात करूँ जो सिर्फ इसी series के अंदर available है तो फिर अगर आप sales profile से या फिर आप business profile से तो definitely आप इस laptop के लिए जा सकते है ये आपको काफी help करेगा दोस्तो चोथे अगर laptop की बात करूँ तो है Lenovo का Idea Pad और model का number 320 एक simple इसके अंदर configuration आपको मिलने वाली है वही i3 6th generation का Intel Core i3 processor है 4GB की RAM है, 1TB की hard driver door smart disk के अंदर आपको मिलने वाला है Lenovo की अगर बात करूँ तो brand अच्छा है और इसकी service भी काफी अच्छी है strong laptop होते है तो अगर आप एक basic laptop देख रहे हैं 30,000 के अंदर जो आपको tough एक laptop हो और आपको long term में आपको support करें तो आप इस laptop के लिए भी जा सकते है और अगर हम बात करूँ तो number 5 पर जो laptop आता है वो laptop है Dell Inspiron 14 और model का number 3467 है 39,990 रुपे के अंदर ये आपको laptop मिलेगा और इसके अंदर आपको configuration की बात करूँ तो इसमें आपको मिलेगा Intel Core i3 6th generation का processor 4GB के इसके अंदर आपको RAM मिलेगी जिसको आप 8GB तक बढ़ा सकते है 1TB की 1TB की इसके अंदर आपको hard drive मिलने वाली है इसके अंदर भी आपको Windows 10 का जो है Home Edition मिलेगा 64-bit का ये जो है Edition है Windows 10 का तो आप gaming बगरा करते हैं तो वो भी आपको काफी help रहेगी 64-bit के अंदर जो software चलते हैं वो भी इसके अंदर आराम से चल पाएंगे Weight इसका काफी ठीक ठाक सा है 2 kg से कम में आता है 1.96 kg का है तो आप carry करके अगर इसको घुमते हैं तो वो भी आपको ज़्यादा weight इसके अंदर महसूस नहीं होने वाला है 14 इंचिस के अंदर आपको स्क्रीन मिलने वाले है साथ ही आपको मिलेगा 15 महीने का MacCafe Antivirus का सब्सक्रिप्शन तो अब इसके अपर offer चल रहा है MacCafe का इसके अंदर Antivirus मिल रहा है अगर आप नेट थोड़े जादा सर्फ करते हैं एक थोड़ी से advantage है कि आपको इसके अंदर MacCafe का Antivirus मिल जाएगा तो आप इस laptop के लिए भी जा सकते हैं दोस्तो ये थे वो 5 laptop जो मैंने आपको suggest करें और नॉर्मल मैं आपको बतायता हूँ कि Wi-Fi, LAN port, webcam, DVD ये लगबग सभी इन laptop के अंदर मिलने वाले हैं दूसरी चीज़ ये कि जो warranty है वो आपको normally जो company defect है उसी के उपर मिलता है अगर आपका laptop जो है वो गिर गया तोट गया या पानी उसने चला गया तो उसकी warranty आपको नहीं मिलती है तीसरी चीज़ के अगर बात करूँ क्यों मैं आप से कह रहा था कि local store में आप इसको जाकर purchase कर सकते हैं क्यों कई बारे local store में आप जाकर purchase करते हैं तो आपको extra वो carry bag इसका laptop को आपको साथ में दे सकते हैं हाडवेर के तो ऐसे में आप local vendor के पास उस laptop को ले जा सकते हैं और सबसे important बाद जो मैंने पहले भी बताई अगर आप online कोई चीज़ खरीते हैं तो वो काफी जगे से travel होके आपके पास आती है और हर जगे एक नया courier वाला होता है तो अपने इस साब से उस चीज़ को आगे पहुचाए जा रहे हैं जबकि HP Lenovo और Dell जैसे आप शोरूम में जाते हैं तो वो शुरुआत से लेके end तर काफी अच्छी तरही से carry करके उसको laptop को लेके जाते हैं शोरूम में तो काफी कम chances होते हैं उस जिसके खराब होने के और nearby तो आप उसके पास जा भी सकते हैं तो कु जल्दे ही मिलता हूं आपसे नेक्स वीडियो के अंदर